Hey guys, hello, welcome back to our channel. I am Priya
Me Ayushi, together we
Priyaashi. तो जी हम लोग फिर से आ गए हैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेकर के। ऑल्दो हम लोग रेडी हुए थे किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए, पर कुछ देर पहले ही ना हम लोगों ने INSTAGRAM पर एक पोस्ट देखा जो कि आजकल INSTAGRAM पर काफी ज्यादा वायरल भी हो रहा है, जिसके बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले ना हम लोग थोड़ी सी कुछ बात है जो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। I know जिस बारे में हम लोग बात करने वाले हैं ना, ये काफी ज्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक है कुछ लोगों के लिए, only for a small section of society, सारे लोगों के लिए नहीं। और ये उन्हीं लोगों के लिए कंट्रोवर्शियल है ना जिनकी जो बुद्धि है बहुत ज्यादा छोटी है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमने पिछले बार बात किया था गर्ल्स टॉक के बारे में, जहां पर हमने बेसिक सी इंफॉर्मेशन दिए थे गर्ल्स रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में। उस वीडियो में भी हमारे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट्स आए थे, अरे तुम लोगों को शर्म नहीं आती है, इतने छोटे से शहर से होकर के तुम लोग ऐसे ऐसे बातें कर रहे हो, वो भी खुले में। और हमने लिटरली बस पीरियड्स, टैम्पोन्स, सेक्सुअल रिलेशनशिप्स, इसके बारे में बात की थी, बेसिक सी जानकारी दी थी। एंड हमें ये भी पता है कि आज इस वीडियो के बारे में जब हम लोग बात करेंगे ना, तब भी हमें कमेंट्स आएंगे, अरे तुम्हें शर्म नहीं आती, आ जाती हो वीडियो बनाने के लिए, व्यूज लेने के लिए। खैर, इन लोगों को अगर इग्नोर कर दिया जाए ना, तो और भी एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी है हमारी जो कि काफी ब्रॉड माइंडेड है। तो ये वीडियो पर्सनली उन्हीं लोगों के लिए होने वाली है, नेगेटिव लोगों के लिए इस वीडियो से कोई ताल्लुकात नहीं होना चाहिए। खैर, आज हम लोग जिस बारे में बात करने वाले हैं ना, कहने को वो अपने में ही बहुत बड़ी टॉपिक है, टॉपिक है भी नहीं, उसको बड़ा बना दिया गया है। किसने बड़ा बनाया है? आपने बड़ा बनाया है, हमने बड़ा बनाया है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल, हमारे समाज में एक कम्युनिटी है जिसका कि नाम दिया गया है LGBTQ community, और इसको अलग से बना करके रखा गया है। I just don't understand, जो LGBTQ community है उसको एक अलग सी कम्युनिटी भी क्यों बनाई जानी चाहिए। जैसे अब आप मेल कम्युनिटी तो बना नहीं सकते हो, फीमेल कम्युनिटी तो बना नहीं सकते हो, तो उन लोगों की कम्युनिटी को क्यों अलग बना रहे हो? अगर हम लोग उन लोगों को अलग से एक कम्युनिटी का नाम दे देंगे तो हम लोग तो खुद ही डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं ना। मतलब जो कि लेस्बियंस होते हैं, गे होते हैं, ट्रांसजेंडर होते हैं, भगवान के ही बनाए हुए हैं, जैसे कि एक मेल और फीमेल बनाए गए हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग बोलते हैं कि नहीं हम लोग LGBTQ community को सपोर्ट करते हैं, भाई साहब वो लोग हम लोग के जैसे नॉर्मल है। बार बार ना उन लोगों को इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डाल करके उनको एक्स्ट्रा हवा मत दो, उन लोगों को बार बार ऐसा फील मत करवाया करो ना कि वो लोग सबसे अलग है, क्योंकि यही जो छोटी छोटी चीज होती है ना, लाइक इन लोगों को बहुत ज्यादा ट्रिगर कर देती है।
मेरे को तो दी अभी तक ये समझ में नहीं आता है कि हमारा जो सोसाइटी है वो कितना पीछे है कि स्पेशली हमें ऐसी टॉपिक्स पे ना बात करनी पड़ रही है, ये नॉर्मल क्यों नहीं है। और मतलब आप समझ ही जाओ ना, अगर इस बारे में अगर कोई इंसान बात भी करता है ना तो उसको बहुत ही अजीब तरीके से देखा जाता है।
पहले तो कुछ सालों को अगर आप देख लो तो टैबू था ये सारी चीजों के बारे में खुल के बात करना। अगर कोई इंसान मतलब इन सारे कम्युनिटी को बिलोंग करता है तो उसको सोसाइटी से छांट दिया जाता था। यार क्यों ये सारी चीजें नॉर्मल क्यों नहीं हो पाती यार, ये सारी चीजों में बात क्यों करना पड़ रहा है, स्पेशली हमें बैठ के आप लोगों से बात क्यों करना पड़ रहा है, यही सबसे बड़ा अपने में डीमेरिट है। और मेरे को समझ में नहीं आता कि ये सारी चीजों के कारण ना सोसाइटी में जो आप डिस्क्रिमिनेट करते हो ना, अगला इंसान कितना ज्यादा मेंटली अफेक्ट हो जाता है कि वो इंसान अपनी जान लेने तक की कोशिश कर जाता है। तो यार इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता है। तो आज इस टॉपिक में ना आप लोगों से हम लोग खुल के बात करेंगे एंड we know कि इस वीडियो के बाद हमें भी बहुत सारे कमेंट्स आने वाले हैं कि यार तुम लोग लड़की होके वो भी छोटे से शहर से बिलोंग करके ऐसी ऐसी टॉपिक्स पे बात करती हो, तुम्हें शर्म नहीं आती। तो भाई साहब नहीं, अगर इन टॉपिक पे बात करना बेशर्मी है तो भाई ठीक है, हम लोग बेशर्म है, लेकिन हाँ इस बारे में बात करने से अगर कोई इंसान मतलब 2% इंसान का भी हम लोग मेंटल जो स्थिति है वो ठीक कर सकते हैं, उनको अगर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा है इन सारी चीजों को लेके, उस चीज को हम लोग इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, तो ठीक है भाई हम लोग वो चीज के लिए क्यों नहीं खुल के बात करेंगे। तो दीदी सबसे पहले वो टॉपिक के बारे में बताओ कि आज हम लोग बैठ के इस बारे में बात क्यों कर रहे हैं।
तो अभी कुछ देर पहले ही हमने INSTAGRAM पर एक पोस्ट देखा जिसमें एक बच्चे के बारे में बात की गई है। यहाँ पर हम लोग आपको डिटेल में सब कुछ नहीं बताने वाले हैं, हल्का सा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देने वाले हैं ताकि आप लोगों को थोड़ी सी आइडिया मिल जाए। तो बेसिकली एक बच्चा था जिसकी मौत 24 फरवरी को हो चुकी थी and this is the sad reality of our society कि आज जुलाई का महीना है एंड ये चीजें अभी जाकर के वायरल हो रही है। तो उस बच्चा का नाम था arvey malhotra एंड उसकी मॉम aarti malhotra जो कि dps faridabad की ही टीचर थी एंड वो बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़ाई करता था एंड वो 10th class में था। बेसिकली अगर उस बच्चे के बारे में और उसके इंटरेस्ट के बारे में बात करें ना तो वो बाइसेक्सुअल था एंड साथ ही साथ ना उसका जो इंटरेस्ट था, उसकी जो हॉबीज थी ना वो बहुत ज्यादा दूसरे लोगों से हट कर थी। देखो यहाँ पर ना हॉबीज को भी लोगों ने कैटेगराइज कर दिया है कि सर्टेन हॉबीज जो होती है ना वो लड़के की होती है, सर्टेन हॉबीज जो होती है वो लड़कियों की होती है। I don't understand किसने कैटेगराइज किया। अगर कोई लड़का नेल पेंट लगाता है, उसे ज्वेलरी पहनना पसंद है, तो why people call them as अरे तू तो लड़की बनता जा रहा है। एक वर्ड है सी से जो कि हम लोग नहीं बोलना चाहते हैं क्योंकि पता नहीं लोगों ने तो इसको भी गाली बना दिया है। I don't understand. खैर, आरवी का जो इंटरेस्ट था ना वो थोड़ा सा आर्ट की ओर, ब्रेसलेट बनाने की ओर या फिर जो भी ज्वेलरी डिजाइन करनी हो की ओर ज्यादा था। उसको नेल आर्ट में भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लगता था और वो जो भी ज्वेलरी डिजाइन करता था ना वो खुद भी पहना करता था, साथ ही साथ ना वो अपने नेल्स को भी हमेशा पेंट करके रखता था, जिस कारण से उसी के क्लासमेट्स, उसी के बैचमेट्स ना उसे बुली करते थे। अच्छा, बैचमेट्स को हटा दो ना तो उसके जो स्कूल के टीचर्स थे, स्कूल की जो प्रिंसिपल थी, लाइक सीरियसली गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाई, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बताए।
वही टीचर्स उसे बुली करते थे उसके सेक्सुअलिटी को लेकर के। जब भी वो वॉशरूम में जाया करता था ना, लड़के उसके साथ वहां पर सेक्सुअल हैरेसमेंट किया करते थे। लाइक 10th class के बच्चे यार, क्या कर रहे हो आप लोग? इंडिया का एजुकेशन सिस्टम इतना खराब है, मतलब हमारे एजुकेशन सिस्टम में सेक्सुअलिटी को लेकर के कोई पढ़ाई नहीं करवाई जाती है। यहाँ पर LGBTQ community बना दी गई है, लेकिन हमारे एजुकेशन सिस्टम में क्या इसके बारे में कोई भी बात करता है? क्या ऐसा कुछ भी है जिसके थ्रू हम लोगों को इन सब बातों से रिलेटेड नॉलेज मिलती है? नहीं। तो उसी स्कूल में जो बच्चे थे वो उसको बुली करते थे और इतना बुली करते थे, इतना बुली करते थे, वो बच्चा बचपन से इतना बुली होते आ रहा था ना कि एक टाइम पर जो उसका मेंटल पीस था ना वो पूरे तरीके से डिस्टर्ब हो चुका था। वो घर में रोता था, वो अकेले बाहर निकलने से डरा करता था। जो उसे अच्छा लगता था छोटी छोटी चीजों को करने के लिए, ज्वेलरी बनाने के लिए, पेंटिंग्स करने के लिए, बस वो उसमें भी अपनी खुशियां खोजता था। तो लोगों को उससे भी दिक्कत था, रिलेटिव्स को उससे भी प्रॉब्लम होती थी कि तू लड़का होके लड़कियों वाले शौक पालता है, blah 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 blah. And इसके बाद एक टाइम के बाद वो बच्चा इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका ना कि उसने 15th floor से जंप करके सुसाइड अटेम्प्ट कर लिया।
और कहा जाता है ना कि अगर कोई स्कूल की टीचर है जिसका बेटा या बेटी उसी स्कूल में पढ़ रहा है तो उस बच्चे को ना एक्स्ट्रा प्रिविलेज मिल जाती है। पर यहाँ arvey के केस में ना ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। जो भी सिचुएशन arvey के साथ होता था ना, वो जब अपनी मम्मी से वो बोला तो उसकी मम्मी ने क्या किया ना, प्रिंसिपल से जाके इस बारे में डिस्कशन भी किया था, पर यहाँ पर प्रिंसिपल ये सारी चीजों को ना नजरअंदाज कर दी थी। अगर यहाँ पर ये सारी चीजों पे ध्यान दिया जाता ना तो शायद आज arvey की जो जिंदगी है ना वो बच जाती। लास्ट में तो वो गिड़गिड़ा के अपने फैमिली से ये बोल रहा था कि जब हम अपनी जान ले लेंगे तब तुम लोग जाके स्कूल में इस बारे में बात करोगी क्या। पर यहाँ पर उसकी मम्मी को क्या लगा ना कि थोड़ा सा बच्चा सैड है, वो 2-3 दिन में ठीक हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर उस बच्चे के मन में क्या चल रहा था इसके बारे में अगर उसकी मम्मी को थोड़ा सा भी अंदाजा होता ना तो शायद ये सारी चीजें नहीं होती। मतलब आप समझ रहे हो, किसी इंसान को मेंटली इतना टॉर्चर कर देना कि वो इंसान अपनी जान ले ले, आप यार आपको तो नरक में भी जगह नहीं मिलेगा यार। मतलब एक बच्चा अगर आर्टिस्टिक है और उसे आर्ट एंड क्राफ्ट में इंटरेस्ट है तो वो लड़की कैसे हो सकता है? मतलब आर्टिस्टिक लोग का भी कैटेगरी डिवाइड है क्या? अगर आप एग्जाम्पल एक देख लो ना, टिकटॉक पहले जो था, टिकटॉक में अगर कोई लड़का वीडियो बना रहा है तो उसे भी लोग लड़की बोलने लगते थे, गे बोलने लगते थे। ऐसा क्यों? वो अपने इंटरेस्ट से कोई काम कर रहा है तो उसे करने दो ना पीसफुली। आप लोग जो ये सारे कमेंट्स पास करते हो ना, आधे लोग आप ही लोग ना ड्रग्स लेते होगे, सिगरेट लेते होगे, दारू पीते होगे, और जानते हुए भी कि उस चीज से आपको हार्म हो रहा है, लेकिन फिर भी आप तो वो चीज करोगे ना। तो यहाँ पर देख लो ना, साइको कौन है और पागल कौन है।
यहाँ पर ना मेरे को ये चीज समझ में नहीं आता है कि हमारी जो सोसाइटी है बनती बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फॉरवर्ड है, लेकिन यहाँ पर इतने जजमेंटल लोग भरे पड़े हैं ना कि आपको क्या ही बताएं। मतलब एक बच्चा अगर अपने इंटरेस्ट में अपना जो करियर है वो बनाना चाह रहा है या फिर अपने इंटरेस्ट को परस्यू करना चाह रहा है तो उसको 10 तरीके का टाइटल क्यों देना? क्या आप उसका फी भर रहे हो? क्या आप उसका खर्चा चला रहे हो? नहीं ना। एंड मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आप LGBTQ community से बिलोंग करते हो ना तो खुद को अलग समझने की गलती बिल्कुल मत करना। आप लोग उतने ही नॉर्मल हो ना जितने बाकी लोग नॉर्मल है। खुद से प्यार करो तभी कोई और आपसे प्यार करेगा। एंड अपनी सेक्सुअलिटी से शर्माने की, उसको हाइड करने की कोई जरूरत नहीं है। जो लोग आपके ऊपर कमेंट पास करते हैं ना, बेसिकली वो लोग लाइफ में बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड और अकेले होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर हम लोग बातें कर रहे हैं ना, हम लोग वीडियो बना रहे हैं, आप लोग हमारी वीडियोस को देख रहे हो, तो हम लोग अपने अपने लाइफ में बहुत बिजी है। हम लोग यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं, लोग पीछे से कमेंट करते हैं ये लोग क्या करते रहती है, वीडियो बनाते रहती है। पर भाई साहब जो आप लोग कमेंट कर रहे हो ना, हम लोग दोनों लिटरली आप लोग को जानते तक नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप देखो कि आप कितने नल्ले हो कि आप बैठ के हमें स्टॉक भी करते हो, हमसे कुछ सीख भी नहीं रहे हो और हमें नफरत भी कर रहे हो। तो यहाँ पर जो लोग जज करते हैं, बैक बिचिंग करते हैं, बेसिकली ये वही लोग हैं जो आपसे जलते हैं और ये वही लोग हैं ना जो अपने लाइफ में अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाए हैं। और ये लोग दूसरों को इसीलिए पुल डाउन करते हैं ताकि ये चाहते हैं कि इन्हीं के तरह नल्ले दूसरे लोग भी हो जाए। तो आपको क्या करना है, सेम वही चीज करना है कि हाथी चले बाजार कुत्ते भौंके हजार। अगर हम भी अपने लाइफ के उन डॉगीज को, डॉगी भी अच्छे होते हैं यार, वो जजमेंटल पीपल को भाव देते ना, जो आज यहाँ बैठ करके आप लोगों के लिए वीडियोस नहीं बना पाते, आज ये लाइफ नहीं जी रहे होते ना जो कि अभी हम लोग जी रहे हैं। तो अगर लड़कों या लड़कियों, आपको टिकटॉक बनाना पसंद है, आपको रील वीडियो बनाना पसंद है, आपको जो करना पसंद है, अगर लड़कों को नेल पेंट करना पसंद है, मेकअप करना पसंद है, go ahead, this is your पहचान यार। अपनी पहचान को ना दूसरों को प्लीज करने के लिए ढकने की कोई जरूरत नहीं है।
और देखो यार, ये जो जजमेंट वर्ड है ना, किसी इंसान को जज कर देना वो भी तुरंत से, ये बहुत इजी है और नॉर्मल है। हमारे यहाँ ना सब करते हैं, हम भी एक्सेप्ट करेंगे यार, थोड़ा बहुत जज हो जाता है लोगों के लिए। पर यहाँ पर आप लोगों का क्या काम है ना कि उस चीज से ना अफेक्ट नहीं होना। एक टाइम ऐसा था ना जब स्टार्टिंग में हम लोग वीडियोस बनाते थे तो हमें तो हमारे लैंग्वेज के लिए तक जज किया जाता था, हम लोग पतले हैं उस चीज के लिए जज किया जाता था। और अगर आज दीदी थोड़ी सी हेल्दी हो रही है तो उस चीज के लिए भी इसको जज किया जाता है कि तुम तो खा खा के फैल रही हो, अंदर तो कोई नहीं जान रहा है ना कि इसको पीसीओडी का प्रॉब्लम है जिसके कारण ये हेल्थ इशू से सफर कर रही है।
अभी एक रीसेंट इंसिडेंट आप लोगों को बताते हैं। हमारे सब्सक्राइबर्स इतने अच्छे हैं ना कि हमेशा जब से आप लोगों को पता चला है कि मेरे को हेल्थ रिलेटेड इशू है, आप लोग हमेशा पूछते रहते हो कि दीदी आप कैसे हो, सब कुछ ठीक है कि नहीं है, और सारे लोगों को लिटरली रिप्लाई कर पाना पॉसिबल नहीं है। We are very fortunate कि हमारी इतनी बड़ी फैमिली है, भगवान करे ये फैमिली और बड़ी हो। लेकिन यहाँ पर भी कुछ जजमेंटल लोग हैं। लास्ट रिसेंट कम्युनिटी पोस्ट हमने डाला था कि थोड़ी सी तबीयत खराब है तो वीडियो डिले चल रही है, उसमें भी आ गई एक और बहाने के साथ, बहन सीरियसली, अगर तुमको हम लोग नहीं पसंद है जस्ट लीव। यहाँ पर ऐसा तो नहीं है ना कि हम लोग पकड़ पकड़ के तुम्हारे फोन में तुमको दिखा रहे हैं मेरा वीडियो देखो, मेरा वीडियो देखो। तो ये जो जजमेंटल लोग होते हैं ना, इनके लाइफ में कोई काम नहीं होता है, इन लोगों को छोड़ दो। और अगर जजमेंट की बात करें ना रानी, हम लोग भी जजमेंट करते हैं, पर हम लोग उतना ही जज करते हैं ना ताकि वो बात हमारे तक रहे, दूसरों पर नहीं पहुंचे। यहाँ पर कोई भी ना ईश्वर का चाइल्ड नहीं है कि परफेक्ट हो, सब जज करते हैं। जज करना एक हद तक नॉर्मल है, लेकिन एक हद तक नॉर्मल है। वो नॉर्मल तभी तक है ना जब तक अगले का मेंटल पीस उस चीज से अफेक्ट नहीं हो रहा। पर हमारे यहाँ पर इतने सारे लोग है ना, पोक करते रहेंगे, पोक करते रहेंगे, पोक करते रहेंगे, पोक करते रहेंगे। और आपको एक बात बताएं, अगर कोई आपको बहुत ज्यादा पोक कर रहा है ना तो वो आपका अटेंशन चाह रहा है, उनको कौड़ी भर का भी भाव नहीं देना है।
बुली तो आपको हर एक लेवल पे, चाहे आप जॉब कर रहे हो, स्कूल में हो या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, उससे तो सफर करना पड़ेगा। नेगेटिव पीपल वहां पर प्रेजेंस होंगे, पर ये ना आपके हाथ में है। जैसे बोला जाता है ना कि मान लो आप एक समुद्र में हो और डूब रहे हो, तो आपके पास तो दो ही ऑप्शन है, या तो तैर के इस चीज को पार कर लो या फिर इसके अंदर डूब के अपनी जान खो दो। तो ये भाई आप लोग डिसाइड कर लेना।
और दूसरों को इतनी ताकत मत दो यार कि आपका मेंटल पीस बिगाड़ करके रख दे। एक टाइम पर हम इतने ज्यादा सेंसिटिव थे कि आपको क्या बताएं, पर आज वो टाइम आ गया है, हम खुद पर काम किए हैं। किसी एक अननोन इंसान के बात से ना मेरे को घंटा फर्क नहीं पड़ता है। मतलब वो जो अननोन इंसान है वो है कौन, क्या वो मेरा बिल दे रहा है, नहीं दे रहा है? क्या वो अननोन इंसान को हम इतना पावर देंगे कि वो मेरे मूड को कंट्रोल करेगा कि कब हम खुशी रहेंगे, कब हम दुखी हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं। अपने फैमिली पे ध्यान दो, अपने प्यार करने वालों पे ध्यान दो, खुद पर ध्यान दो और ना लाइफ में इतने सक्सेसफुल बनो, इतने सक्सेसफुल बनो ना कि आपका सक्सेस ही ऐसे जजमेंटल लोगों के फेस पे ना जोरदार का तमाचा होगा। यहाँ I know I am being little rude, लेकिन लिटरली मेरा खून खौल जाता है ऐसे जजमेंटल लोगों के कारण। आपको ना अभी छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं। बुली क्लासमेट्स तो करते ही करते हैं, बहुत सारे टीचर्स भी बुली करते हैं। आरवी के स्कूल में उसके टीचर्स ने भी उसको सेक्सुअलिटी को लेकर के बुली किया था। हमारे स्कूल में भी ये चीज हो चुका है। आप लोगों के साथ हम लोग एक स्टोरी शेयर किए थे, स्पेशली मेरे स्कूल टाइम की क्लास 10 की स्टोरी, कि किस तरीके से पूरे क्लासमेट्स ने मिलकर के मेरे को बुली किया था। अच्छा, उस टाइम पर हम ये भी बोले थे कि वो 30% ऑफ the सच्चाई है, 70% आप लोगों को नहीं पता है। तो उसमें ना हमारे कुछ कुछ टीचर्स भी इन्वॉल्व थे, एंड टीचर्स तो हमेशा ही इन्वॉल्व होते हैं। मेरे को लिटरली जनरली ये फील होता है ना कि टीचर्स जो होते हैं ना वो या तो आपको बना देते हैं या बिगाड़ देते हैं। और जो toxic teachers होते हैं ना उनका कोई लेवल नहीं होता है। स्कूल में एक टीचर थी, ठीक है, उनको मेरे साथ बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी, इतनी प्रॉब्लम थी कि जब तक हम स्कूल में थे मेरा तो जीना हराम कर ही दी थी। मेरे जाने के बाद भी उनका जो प्यार था मेरे टुवर्ड्स कम नहीं हुआ था, और रानी को उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बट स्टिल वो रानी को भी टारगेट करते रहती थी।
जस्ट because हम प्रिया सिन्हा की बहन थे, इस चीज को लेकर बस मेरे को टॉर्चर किया जाता था।
और टॉर्चर भी नहीं, एक होता है ना कि वो कनिंग वाइब, और वो जो एक होता है ना कि वो जो नजर होती है कि हाँ हम इस इंसान को पसंद नहीं कर रहे, और टॉन्ट, अच्छा प्रिया सिन्हा की बहन हो तभी ना, अगर मेरे से कोई गलती हो गई है ना तो बस मेरे को ये बोला जाता था कि क्योंकि ये प्रिया सिन्हा की बहन है इसलिए ये ऐसा कर रही है।
एक इंसिडेंट बताते हैं। क्लासरूम में रानी बैठी हुई थी, ठीक है, एंड हम लोग का मिशन स्कूल था तो बहुत ज्यादा डिसिप्लिन वगैरह पे ध्यान दिया जाता था, तो पैर दोनों ऐसे घुटनों को सटा करके बैठना था। अब भगवान जाने किस लिए रानी ऐसे करके बैठी हुई थी, ठीक है। उस टीचर ने, फीमेल टीचर, लेडीज टीचर ने इसका पैर देख लिया और देख करके वो ये भी बोल सकती थी कि तमीज से बैठो या ढंग से बैठो, किसी भी तरीके से बोल सकती थी। आपको पता है वो सीनियर टीचर थी, उसने क्या बोला, प्रिया सिन्हा की बहन हो ना तो लक्षण तो उसी के ऊपर जाएगा ना, ऑब्वियसली बहन बायो की टीचर हो ना, इनफैक्ट वो बायो की टीचर थी, डीएनए और जीन के बारे में पढ़ी हो ना, मेरी बहन है मेरा ही डीएनए जाएगा, माँ बाप का सेम डीएनए दोनों के अंदर है, तो ये कोई कहने की बात है क्या? मतलब ऐसे ऐसे लोग होते हैं यार।
और होता होगा अगर आपके भाई या बहन आपके सेम स्कूल में होंगे ना, और अगर आप अच्छे होंगे पढ़ाई में और आपके मे भी भाई बहन होंगे जो थोड़े कम अच्छे होंगे पढ़ाई में, तो आपसे उनको कंपेयर करती होगी टीचर लोग, अच्छा उसकी बहन है फिर भी इतना मार्क्स कमा रहा है, कैसे ऐसा होता था।
एग्जैक्टली। तो दोस्तों मेरा सिंपल सा यही कहना है, लड़के एंड लड़कियों, किसी और को उतना पावर मत दो ना कि आपके ऊपर हावी हो जाए। लोगों का काम है कहना, कुछ तो लोग कहेंगे, you just can not please everybody, ठीक है। तो जस्ट इग्नोर देम, फोकस करो खुद के सेल्फ डेवलपमेंट पर, डेवलपमेंट सॉरी गुस्सा आ गया, फोकस करो खुद के सेल्फ डेवलपमेंट पे, खुद के ग्रोथ पे, अपने फैमिली के ग्रोथ पे और पैसे कमाने पे। क्योंकि अगर आपके पास पैसे हो जाएंगे ना तो यही जो दो चार लोग बोल रहे हैं ना, अरे आप कितने बड़े काम आपने किए, काश मेरा बच्चा भी आपके ऊपर चले जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग थे जो हमें जज करते थे ना, आज हमसे मिलने के लिए, काश उससे मिल ले, काश ये कर ले। तो बस लोग जो है ना यूं पलटते हैं आपके जो हैसियत है उसको देखने के बाद।
और जजमेंट करने वालों, एक बात आप लोग ना कान खोल के सुन लो, अगर कल इन फ्यूचर आप लोगों का ऐसा बच्चा हो जाता है ना, तब हम लोग देखेंगे कि आप क्या करते हो, उसे भी ताना दे दे के उसकी जान ले लोगी क्या?
ले सकते हैं। ऐसे लोगों का कोई दीन नहीं होता, कोई ईमान नहीं होता, मतलब सीरियसली यार। तो छोड़ो यार, ये जो जजमेंट करने वाले लोग हैं ना, इनके लाइफ का कोई मोटिव नहीं है, कुछ नहीं है। ये जजमेंट करते करते पैदा हुए थे और जजमेंट करते करते इस दुनिया से चले जाएंगे। तो इन लोगों को इतना भाव नहीं देने का। अपने लाइफ में जो चाहते हो बस करो, मम्मी पापा पे ध्यान दो and that's it. We hope कि इस वीडियो से आप लोगों को नॉलेज मिली होगी। And one more thing, there is a difference between literate and educated. तो पहले ये डिफरेंस जान लो और खुद की डिग्री ले लेने से एंड हायर एजुकेशन और हायर क्वालिफिकेशन से आप एक अच्छे नागरिक नहीं बन सकते। खुद को हाई प्रोफाइल या फिर खुद को सोसाइटी वाला बोलने से कोई सोसाइटी वाला नहीं हो जाता। At least try to behave like that, have some humanity in you. किसी को इतना परेशान मत करो ना, इतना परेशान मत करो कि वो अपनी प्रीशियस लाइफ से थक जाए। तो लाइफ is very precious. जिन लोगों को बुली किया जाता है ना, अपनी लाइफ लेने की गलती तो कभी मत करना।
और प्लीज अगर आपके साथ ऐसा सिचुएशन हो रहा है, अगर स्कूल में, कॉलेज में आपको बुली किया जा रहा है just because of your looks, अगर आप मोटे हो, पतले हो, कुछ भी हो, डजेंट मैटर, आप अपने पढ़ाई पे फोकस करो। कोई दिक्कत हो रहा है तो टीचर से बात करो, अगर टीचर सपोर्ट नहीं कर रही है तो अपने पेरेंट्स से बात करो।
मेरा तो ये कहना है, किसी का सपोर्ट क्यों चाहिए? किसी के साथ पैदा हुए थे आप या किसी के साथ इस दुनिया को छोड़ करके जाओगे? नहीं ना। You are enough for yourself, just take stand for yourself, कोई और आपके लिए नहीं आएगा। तो दोस्तों बस यही थी आज की वीडियो। We hope कि आप लोगों को ना इस वीडियो से हेल्प मिली होगी, ना केवल LGBT community के लोगों को बल्कि हर उस बच्चे को ना जो डेली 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 इस सोसाइटी में बुली हो रहा है और बुली का सामना उसे करना पड़ रहा है। अगर किसी एक को भी हेल्प मिल जाए ना तो हम लोग बहुत ज्यादा फॉर्चुनेट फील करेंगे।
तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली होगी ना, तो उस चीज के लिए बस इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और हमारे ये फेस पहली बार देख रहे हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और LGBTQ community के लिए जरूर कमेंट बॉक्स में ना अपने विचार जरूर रखना।
और साथ ही साथ we hope कि अब इस दुनिया में ना दोबारा कोई आरवी नहीं आए और भगवान आरवी की आत्मा को शांति दे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
बाय।